मेयोनीज चीज़ sandwich बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है दो कुकुम्बर जिसको कद्दूकस किया है और एक गाजर, और इन दोनों को मैंने निचोड़ के इनका पानी एक्स्ट्रा निकाल लिया है ताकि वो हमारे sandwich को गीला ना करे। एक छोटी प्याज है जिसको बारीक कट कर लिया है। ये तीनों चीज़ें हम एक बाउल में डाल लेंगे। पानी निचोड़ना ज़रूरी है ताकि हमारा sandwich गीला ना हो। एक जो यहाँ पे मैंने फ्रोज़न कॉर्न लिया है उसको भी मैंने पाँच मिनट गर्म पानी में उबाल लिया था, वन फोर्थ कप है। और दो मैंने प्रोसेस चीज़ के क्यूब्स लिए हैं जिसको भी मैं ग्रेट करके इसमें मिक्स कर रही हूँ। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा इसमें आप सॉल्ट ऐड करें अपने टेस्ट के अनुसार, क्योंकि मैं इसमें जो मेयोनीज़ ऐड करूँगी उसमें भी सॉल्ट है। ये घर की बनी हुई मेयोनीज़ है, आप चाहे तो मार्केट वाली और चाहे तो होममेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मेयोनीज़ उतनी ही मिलाएं कि आपका जो ये क्वांटिटी है वो सब आपस में मेयोनीज़ में मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी ड्राई ना रहे या बहुत ज़्यादा गीला ना हो जाए। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आप घर की बनी मेयोनीज़ यूज़ यूज़ करना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि मैंने ये मेयोनीज़ घर में कैसे बनाई है तो उसका लिंक मैं एंड में दे दूँगी। ब्रेड पे आपको घी या बटर कुछ भी एक चीज़ लगाना कंपलसरी है। आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पे घर का घी यूज़ कर रही हूँ। इस पे हम लगाएंगे शेज़वान चटनी। अगर आपके पास शेज़वान चटनी नहीं है या आप कोई और टेस्ट डालना चाहते हैं, आप ग्रीन चटनी, चिली चटनी जो मार्केट की रहती है या टमाटो सॉस कुछ भी उस पर लगा सकते हैं। और इसके ऊपर हम डालेंगे हमारी मेयोनीज़ इतनी कि वो हर तरफ फैल जाए और साइड साइड में थोड़ा सा रह जाए, क्योंकि जब ये प्रेस होगा sandwich बनने के लिए तो वो साइड साइड में भी फैल जाएगा। यहाँ मैंने टोस्टर यूज़ किया है, आप चाहें तो इसे तवे पे भी बना सकते हैं। और टोस्टर मेरा गर्म हो चुका है। इसके ऊपर जो हम ब्रेड की लेयर लगाएंगे उस पर भी आपको घी या बटर लगाना है। और इस तरीके से अब हम दो sandwich हमारे रेडी हैं और दो sandwich से हमारे चार sandwich बन जाएंगे। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से। यहाँ टोस्टर में पहले हमें डालना है नीचे घी ताकि हमारा ब्रेड जले ना और अच्छा क्रिस्पी हो जाए। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे ब्रेड के पीस और इसके ऊपर भी हम लगाएंगे घी ताकि अच्छे से हमारा टोस्ट जो है वो क्रिस्पी बने। और इसको हम करेंगे बंद। और इसमें ग्रीन लाइट का इंडिकेटर रहता है, मैं आपको इसमें दिखा नहीं पाई हूँ, तो वो इंडिकेटर होते ही पता चल जाता है कि हमारा टोस्ट रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये सिक गया है।
इसको आप निकालें, गरम-गरम सर्व करें टिफ़िन में, शाम के नाश्ते में, ब्रेकफास्ट में। बहुत ही अच्छा है ये खाने में और बहुत ही टेस्टी बना है। मैं आपको ये तोड़ के दिखाती हूँ। बीच में से आप देखिए हर साइड से बहुत अच्छे से ये जुड़ चुका है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी है खाने में। Thank you for watching.